नमस्कार दोस्तों एक वर फिर से आपका स्वागत हैं हमारे चैनल कॉमर्स तक तक में तो अगर आपने तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि हमारा आने वाला वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए तो आज हम डिसकस करेंगे agreement के बारे में जैसे आपको मैंने पिछली लेक्चर में contract के बारे में बताया था तो अगर आपने भी तक नहीं देखा होगा तो तो आज हम discussion करेंगे agreement के बारे में कि agreement क्या होता है तो सबसे पहले agreement को define किया गया है section 2 subsection 2 of Indian contract सब्सक्राइब 1872 में इसको define किया गया agreement होता क्या है agreement का definition दिया गया है every promise and every set of promises promise आपको पता वादा and every set of promises set of promises मतलब बहुत सारे वादे जैसे आपने गाना सुना होगा तुछ अक्सा भीज घुमा दू चाचा की चाय पिला दू बच्चन से तुझे मिला दू कि यहां पर तीन वादे किये गए तिये क्या है setup promise है every promise and every set of promises forming the consideration for each other reason agreement कि जहां पे दोनों party को consideration मिले consideration मतलब क्या आता है कि something in return कुछ ना कुछ उसके बदले में मिलना चीए दोनों party को for example मैं किसी से room बाड़े पर लेता हूं मैं तो सामने आले party ने क्या किया है मुझे room बाड़े पर दिया उसके बदले में उसको मैं क्या दूंगा उसको भाड़ा दूंगा में rent दूंगा में तो यह क्या हो गया consideration हो गया room हो गया और उसके लिए consideration क्या हो गया भाड़ा हो गया अब हम इसके कुछ देखते हैं essentials of valid agreement agreement के लिए कौन-कौन सी खास बातों का ध्यान रखना है simple तरीके में उसको यह भी बोल सकते कि features of agreement तो सबसे पहला valid offer and acceptance agreement के लिए क्या होना चाहिए सबसे पहले valid offer सामने आला party आ कि आपका offer देगा और उस offer को accept करना यह दोनों जब तक करने से satisfied नहीं होगा तब तक agreement की और हम बढ़ नहीं सकते हैं second है it may not create legal obligation agreement से कोई भी legal obligation create नहीं होता है legal obligation तब create होता जब हमारा agreement contract में तबदिल हो जाता है उससे पहले कोई भी legal obligation दोनों party के बीच में नहीं बनने वाला है तो इसके लिए हमने क्या लिखा यहां पर it may not create legal obligation third all agreements are not contract जितने भी agreement होते हैं contract नहीं होते हैं last video आपने में बताया था contract कब होगा जब वह agreement होगा plus उस agreement हम क्या कराएंगे enforce कराएंगे तो ही जाके क्या होगा वह agreement बनेगा वरना contract नहीं बनेगा next state is not final and binding on the parties यह agreement है वो ना तो final है और ना किसी पार्टी को बात भी करता है कि इसमें जो जो बात लिखी गई है सारे बातों का पालन होना चाहिए बाधी कब करेगा बाइंड कब करेगा जब वो किसमें तब्दिल हो जाएगा contract में lawful object and consideration agreement में सारी बात लौफुल होनी चाहिए और consideration भी lawful होना चाहिए कुछ भी illegal नहीं होना चाहिए जैसे मैं बोलता कि तुसको kidnap करके लेकिया तो यह क्या हो गया illegal हो गया consideration तुझे मैं कुछ ऐसा चीज दे दूंगा मैं जो मतलब उमीद के परे हैं तो illegal चीजी होनी चाहिए consideration भी illegal होना चाहिए और lawful object होना चाहिए कोई भी incompetent party से contract करना नहीं है अब यह होता है कि मैं आपको नेक्स्ट वीडियों बता सकता हूं कि capacity to contract क्या होते सिंपल वासां में भी समझें कि जो माइनर है उसके साथ contract करना नहीं है क्योंकि वह contract करने के छमता रखता नहीं है क्या है because वह क्या है capacity मनी है कोई भी contract कर सके तो आज के लिए इतना है दोस्तों थैंक्यू नमस्कार